सीवर सक्षन मसीन कैसे चलानी है इसके बारे में आज हम आपको बताएंगे यह आदेज जी है जो आपको बताएंगे कैसे चलाया जाता है सबसे पहले हम गाड़ी स्टार्ट करेंगे गाड़ी स्टार्ट करने से पहले भी हम इसको लीवर को न्यूट्रल रखेंगे इसके बाद गाड़ी स्टार्ट करेंगे किलच दाबने के बाद हम इस लिबर को पोरा पीछे करेंगे इस यह हमारा प्यटो लग जाएगा इस प्यटो लिखा हुआ है पिचर की साइड मों अन हो जाता है चालो कर दी जा अब गाड़ीर? यह भी चालू नहीं करें एजी बदाएंगे फिर वहाँ अबाद सुनने में दिक्कत पढ़ेंगे ठीक हो पीटों पीछे करने के बाद हम धिरे धिरे अपना हैंड यह क्लेच है निद छोड़ेंगे इसके बाद हमारा पंप चल जाएगा पंप चल जाएगा हमारा बॉलवाल इस टाइम बंध है यह बंध होना चाहिए इसके बाद यह बालवाल पूरे तरीके से उपर करके बंध होना चाहिए वह यह हैंडल पंप का सक्षन मोड पर है इस पर लिखा हुआ भी है इसको सक्षन पर रहना चाहिए इस तरफ सक्षन मोड है इस तरफ सक्षन मोड है सक्षन करने के बाद हमारा जो वैक्यूम गेज लगा हुआ है वह 10 से 15 पर जब पहुँच जाएगा उसके बाद हम पीछे ज प्रखशन चालू हो जाएगा दो मिनट तीन मिनट चलने के बाद इसको फिर पूरा खोल देंगे ती कि खोलने के बाद लग भुग दस मिनट वाद। देवल गेज में पूरा दिखाई देगा भरते हुए जब ये पूरा इहां तक भर जाए उसके बाद इसको इसको बंद करने के लिए सबसे पहले हमारा बोलवाल लगा हूँ है इसको खोल देंगे नीचे जूझ आ खुल ता है छिक है प्तिवग के बाद ऑपरेटर को बोलेंगे ओने अध्या姓 को वह पीटिव को लिए घटा देंगे यह पीट्यो में लाग उसको करके Incorporate टीक है यह प्रक्रिया हमारी सघ्चनािफी बाद हमको एक्जॉस करना एक्जॉस के लिए वाणी डिस्चाज अगर और हम पीटी बगाने के बाद पीटी लगाएगे पी लगने के बाद वो चालू हो जाएगा पीछ के बालवाल तो पूरा कोल के लिए उच्छा अच्छा अच्छा को बहुत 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 धन्यवाद आपने ट्रेनिंग दिया सक्षेन के लिए